Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT polity class 9 के एमसीक्यू। आज इसी क्रम में आपका यहां पर अंतिम अध्याय है इन चैप्टर नंबर 5। यहां पर हम लोकतांत्रिक अधिकार से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है आपका, आज दुनिया भर के विभिन्न अलोकतांत्रिक देशों में नागरिक अधिकारों की प्राप्ति के लिए संघर्ष देखने को मिल रहा है। लोकतंत्र में अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है। पहला है, अधिकार लोगों के तार्किक दावे हैं, इन्हें समाज से स्वीकृति और अदालतों द्वारा मान्यता मिली होती है। सेकंड, अधिकार तभी संभव है जब आपका अपने बारे में किया हुआ दावा दूसरे पर भी समान रूप से लागू हो। थर्ड है, किसी भी अधिकार की प्रासंगिकता के लिए उसे पूरे समाज से स्वीकृति मिलनी जरूरी नहीं है। चौथा है, समय और स्थान के हिसाब से अधिकारों की अवधारणा एक जैसी रहती है। पांचवा, अधिकारों को लिखित रूप में वर्णित करने से उनको असली ताकत मिल जाती है, अन्यथा वे प्राकृतिक या नैतिक ही रह जाते हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, जितने भी आज अलोकतांत्रिक देश हैं तो उन अलोकतांत्रिक देशों में कहीं ना कहीं उनके नागरिकों के द्वारा लगातार ये मांग उठ रही है कि उन देशों के नागरिक को भी कुछ बुनियादी अधिकार दिए जाएं, ताकि वो नागरिक भी जो है अपना जीवन सम्मानजनक तरीके से और गरिमापूर्ण तरीके से जी सकें। वहीं लोकतांत्रिक देशों में तो ऐसे अधिकार दिए हुए हैं, तो यहाँ पर उन अधिकारों के बारे में बात हो रही है। तो बताया गया है कि अधिकार क्या है, लोगों के तार्किक दावे हैं, यानी कि तार्किक यानी कि जो भी हमें अधिकार मिला है वो तार्किक रूप से मिला है और हमें समान रूप से मिला है, किसी इंडिविजुअल को नहीं मिला है। यानी कि हमें जो भी अधिकार दिया गया है, समानता का दिया हुआ हो, स्वतंत्रता का दिया हो, एक तार्किक रूप से दावा है। यानी हमें एक बुनियादी जीवन जीने के लिए, यानी कि गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए उन अधिकारों की बुनियादी पूर्ण से आवश्यकता होती ही होती है। तो इस वजह से हमारा एक तार्किक दावा है। दूसरी बात क्या है, समाज से स्वीकृति मिली हुई है, यानी कि हमें जो अधिकार मिले हुए हैं वो हमारे किसी एक व्यक्ति विशेष को अधिकार नहीं है, बल्कि बहुसंख्यक समाज को मिले हुए हैं, यानी देश में रहने वाले सभी नागरिकों को मिले हुए हैं। तीसरी बात क्या है, यहाँ पर जो भी हमें अधिकार मिले हुए हैं वो कानूनी रूप से लिखित पढ़त हैं, यानी संविधान में वर्णित हैं। अगर उनका हनन हो रहा है तो आप न्यायालय की शरण में जा सकते हैं। तो यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड है, अधिकार तभी संभव है जब आपका अपने बारे में किया हुआ दावा दूसरे पर भी समान रूप से लागू हो। देखिए, यहाँ पर आप कोई भी अपना अधिकार मान लीजिए रख रहे हैं तो आपसे अपेक्षा यही की जाती है कि आपके लिए तो अधिकार है ही है, साथ ही साथ दूसरे व्यक्ति के भी अधिकारों का आप हनन ना करें। जैसे मान लीजिए आपको घूमने फिरने का अधिकार है, आप सुबह सुबह आप कहीं पार्क में घूमने गए, अपने साथ एक छड़ी लेकर गए और छड़ी को हवा में आप घुमा रहे हैं, और मान लीजिए किसी व्यक्ति के आंख में, नाक में या कहीं भी किसी भी अंग में जाके उससे चोट पहुंच जाती है, तो इस तरह के अधिकार का आप दावा नहीं कर सकते हैं। यानी कि आप जो भी अधिकार रख रहे हैं, यानी कि आप जो भी अधिकार आपके पास हैं और आप वो तार्किक होने चाहिए, वे ऐसे होने चाहिए कि किसी को समान मात्रा में उन्हें दे पाना संभव हो और किसी से, किसी को भी उनसे आपसे क्षति ना पहुंचे। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। किसी भी अधिकार की प्रासंगिकता के लिए उसे पूरे समाज से स्वीकृति मिलनी चाहिए। देखिए यहाँ पर मिलना जरूरी नहीं लिखा है, जबकि यहाँ पर आप ये जानते हैं, जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ नेपाल का। तो नेपाल में आपको पता होगा, नेपाल में पांच बार संविधान बनाने का प्रयास हो चुका है। यानी वर्तमान में जो दो हज़ार पंद्रह में संविधान लागू हुआ है, इससे पूर्व में भी यानी सन उन्नीस सौ पचास से ही, उन्नीस सौ पचास के दशक से ही वहाँ पर संविधान निर्माण का कार्य स्टार्ट हो गया था। लेकिन लगभग चार से पाँच बार संविधान वहाँ पर बनाया गया है और लगातार वहाँ की जनता ने उसे अस्वीकार कर दिया है। अस्वीकार करने का रीजन क्या था? क्योंकि वहाँ पर जो अधिकार रखे गए थे, अधिकार दिए गए थे, वो राजा ने अपनी मनमर्जी से रखे थे। बहुसंख्यक समाज ने जो मांगा था, बहुसंख्यक समाज ने जो चाहिए था, उसके हिसाब से नहीं थे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो भी अधिकार दिए जाते हैं वो देश में रहने वाले लोगों की ज़रूरत के अकॉर्डिंग दिए जाते हैं कि देश में रहने वाले लोगों की आवश्यकता, बुनियादी आवश्यकता क्या है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि इस किसी भी अधिकार की प्रासंगिकता के लिए उसे समाज से स्वीकृति मिलना जरूरी नहीं है। देखिए यहाँ पर मिलना जरूरी है, यानी कि अधिकार तभी प्रासंगिक होगा जब देश में रहने वाली जनता उसे स्वीकार कर लेगी, जब देश में रहने वाली जनता की उसमें आस्था होगी। और मान लीजिए देश में रहने वाली जनता उसे स्वीकार नहीं कर रही है, उसकी उसमें एक परसेंट आस्था ही नहीं है, तो ऐसे अधिकार का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। चौथा है, समय और स्थान के हिसाब से अधिकारों की अवधारणा एक जैसी रहती है। देखिए यहाँ पर चौथा वाला कथन भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर समय और स्थान के हिसाब से जो है अधिकारों की अवधारणा जो है वो बदलती रहती है। यानी कि एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर ले, ले सकता हूँ, जैसे छुआछूत हुआ, अनटचेबिलिटी हुआ। अनटचेबिलिटी अगर यूरोप के कल्चर में जाए तो आपको अनटचेबिलिटी जैसी चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन भारतीय समाज में चूंकि ये मौजूद थी तो हमने अपने मौलिक अधिकारों में इस तरह का अधिकार ऐड करवाया जिससे समाज में अस्पृश्यता का अंत हो सके। तो यहाँ पर समय और स्थान के हिसाब से अधिकारों की अवधारणा एक जैसी रहती है, ये कहना गलत हो जाएगा। ये डिपेंड करता है देश में जो समाज है, देश का जो समाज है वो किस प्रकृति का है और उसके अकॉर्डिंग ये अधिकार प्रदान किए जाते हैं। जैसे हमारे यहाँ आपने देखा होगा, हमारे यहाँ जातिगत भेद भी यहाँ पर भेदभाव सबसे ज़्यादा है, तो हमारे यहाँ अधिकार जो दिए गए हैं उस हिसाब से दिए गए हैं ताकि किसी भी जाति के, किसी भी जात में जो है असमानता व्याप्त ना हो, सभी जातियों में लगभग समानता बनी रहे, सभी जाति सभी वर्ग जो है कानून के दायरे में जो है अवसरों के दायरे में समान रूप से यहाँ पर तोल, तोले जाएँ, समान रूप से रखे जाएँ। पांचवा है, अधिकारों को लिखित रूप से वर्णित करने से उनको असली ताकत मिल जाती है, अन्यथा वे प्राकृतिक या नैतिक ही रह जाते हैं। देखिए समाज में जब मान्य कायदे वगैरह होते हैं, उनको लिखत पढ़त में ला दिया जाता है तो उनको असली ताकत मिल जाती है और इसके बिना वे सिर्फ प्राकृतिक यानी मौखिक रूप से रह जाते हैं। जैसे प्राकृतिक अधिकारों में क्या होता है कि परंपरागत जो अधिकार चले आ रहे हैं, जो परंपरागत लोग अपनी मान्यता के अकॉर्डिंग दंड वगैरह देते हैं, वही अधिकार चले आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर चूंकि जब कानूनी रूप से हम लिख देते हैं तो वो हक बन जाता है, किसी भी नागरिक का हक बन जाता है। नहीं, आपके संविधान में लिखा है कि आपको अवसरों की समानता है तो है, विधि के समक्ष समानता है तो है, चाहे आप किसी भी पद, पद पर आसीन क्यों ना हो, आप कानून की नज़र में समान ही हैं। तो यहाँ पर एक, दो और पाँच कथन सही है। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, केवल तीन और चार कथन असत्य है, तो आंसर है आपका डी, केवल तीन और चार।
क्वेश्चन नंबर सेकंड है आज आपका, लोकतंत्र में अधिकारों की जरूरत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहां पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है। पहला है, लोकतंत्र की स्थापना के लिए अधिकारों का होना जरूरी है ताकि सभी लोगों की आस्था लोकतंत्र में कायम रह सके। सेकंड, अधिकांश लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाओं में नागरिकों के अधिकार संविधान में लिखित रूप में दर्ज होते हैं। थर्ड है, लोकतंत्र में हर नागरिक को वोट देने का और चुनाव लड़कर प्रतिनिधि चुने जाने का अधिकार है। अधिकार बहुसंख्यकों के दमन से अल्पसंख्यकों की रक्षा करते हैं। पांचवा है, लोकतंत्र में कुछ अधिकारों को सरकार से भी ऊंचा दर्जा दिए जाने की जरूरत है ताकि सरकार भी उनका उल्लंघन न कर सके। देखिए, ये बिल्कुल सही बात है कि लोकतंत्र में यही अपेक्षा की जाती है क्योंकि लोकतंत्र का निर्माण ही जो होता है वो लोगों से मिलकर होता है और जब वहाँ पर रहने वाले लोग हैं उनके अधिकारों की स्वतंत्रता या उनके अधिकारों का हनन किया जाएगा तो ऐसी व्यवस्था को लोकतंत्र कहना उचित नहीं होगा। तो यहाँ पर लोकतंत्र में यही अपेक्षा की जाती है कि अपने नागरिकों को कुछ बुनियादी अधिकार, बुनियादी सुविधाएं प्रोवाइड करवाई जाएं। तो उन्हीं के बारे में बताया गया है कि लोकतंत्र की स्थापना के लिए अधिकारों का होना जरूरी है ताकि सभी लोगों की आस्था लोकतंत्र में कायम रहे। ये बिल्कुल सही बात है कि यहाँ पर लोकतंत्र तभी स्थापित हो सकता है जब हम वहाँ पर रहने वाले नागरिकों को समान रूप से अधिकार दें और सभी की आस्था फिर लोकतंत्र में ऐसे करके कायम रह सकती है। अगर हम मान लीजिए लोकतंत्र में किसी को ज़्यादा अधिकार दे रहे हैं, किसी को कम अधिकार दे रहे हैं, तो फिर वो लोकतंत्र की जो कह सकते हैं प्रासंगिकता है, प्रभावकारिता, वो वहाँ पर नहीं रह जाएगी। तो यहाँ पर ये पहला पॉइंट यहाँ पर बिल्कुल सही है। सेकंड है, अधिकांश लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाओं में नागरिकों के अधिकार संविधान में लिखित रूप में दर्ज होते हैं। देखिए, आज जितने भी आपके लोकतांत्रिक देश हैं तो वहाँ पर जो बुनियादी अधिकार हैं उन्हें संविधान में वर्णित किया गया है ताकि कोई भी सरकार, कोई भी पार्टी लोगों के अधिकारों का हनन ना कर पाए। और हनन होने की स्थिति में क्या है, नागरिक तत्काल न्यायालय की शरण में जा सकते हैं। यानी लिखित रूप में उन्हें दी गई है, लिखित रूप में आश्वासन दिया गया, आश्वस्त किया गया है कि आपको ये अधिकार प्रदान किए गए हैं। तो यहाँ पर लोकतांत्रिक देशों में यही तरह का, इसी तरह का जो है प्रणाली देखने को मिलती है, यानी जो भी अधिकार है हमारे संविधान में लिखित रूप में दर्ज होते हैं। लोकतंत्र में हर नागरिक को वोट देने और चुनाव लड़कर प्रतिनिधि चुने जाने का अधिकार है। देखिए, लोकतंत्र में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि हमें समान रूप से राजनीतिक अधिकार दिए गए हैं और हमें यहाँ पर लोकतंत्र में अपने चुनाव, यानी कि जो भी चुनाव होते हैं इसमें लोग अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं, राजनीतिक पार्टी बना सकते हैं, राजनीतिक गतिविधियों में जो है भाग ले सकते हैं, इन सब की आपको आज़ादी दी गई है। तो यहाँ पर थर्ड वाला कथन भी यहाँ पर सही है। अधिकार बहुसंख्यकों के दमन से अल्पसंख्यकों की रक्षा करते हैं। देखिए, लोकतंत्र, मैंने जैसा कि बताया कि लोकतंत्र में क्या है, लोगों से मिलकर इसका निर्माण होता है। तो लोकतंत्र में यही अपेक्षा की जाती है कि देश में मौजूद सभी नागरिकों को समान रूप से तोला जाए, समान रूप से रखा जाए। यानी कि ऐसा ना हो कि वहाँ पर एक वर्ग, बहुसंख्यक वर्ग है, वो अल्पसंख्यकों को दबाने का प्रयास करे, ऐसा बिल्कुल भी ना हो। तो हमारे संविधान में भी इस बात को लेकर जो संविधान निर्माता थे उनके माइंड में ये बातें थीं, तो उन्होंने मौलिक अधिकारों में दो प्रावधान यानी आर्टिकल 29 और 30 जो है हमारे अल्पसंख्यक समुदायों के लिए रिजर्व कर दिए ताकि उनके जो अधिकार हैं वो संरक्षित रह सकें, उन्हें कोई भी बहुसंख्यक वर्ग जो है दबा ना सके। तो यहाँ चौथा वाला कथन भी आपका सही है। लोकतंत्र में कुछ अधिकारों को सरकार से भी ऊंचा दर्जा दिए जाने की जरूरत है ताकि सरकार भी उनका उल्लंघन ना कर सके। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, सरकारें यही करती हैं, सरकारें अपनी मनमर्जी चलाती हैं, सरकारें ये सोचती हैं कि देश हमारे अकॉर्डिंग चल रहा है, यानी एक बार कैसे भी हम इलेक्ट होकर पहुंच जाएं, चुनाव यानी हम जो निर्वाचित होकर पहुंच जाएं एक बार, फिर अपनी मनमर्जी चलाएंगे। लेकिन संविधान में क्या होता है, हमारे संविधान में हमारे संविधान निर्माताओं ने इस तरह की व्यवस्था हमारे यहाँ डेवलप की है कि कोई भी सरकार आ जाए वो लोकतंत्र में मौजूद बुनियादी अधिकारों का हनन नहीं कर सकती। जैसे हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, तो फंडामेंटल राइट्स को न्यून करने के कोई प्रावधान संसद नहीं बना सकती है। ये बात आप समझ लीजिए, फंडामेंटल राइट्स को खत्म करने के कोई भी प्रावधान जो है यहाँ पर कोई भी पार्टी नहीं ला सकती है। तो यहाँ पर हमारे यहाँ फंडामेंटल राइट को जो है सरकार से भी यहाँ पर ऊंचा दर्जा दिया गया है। तो यहाँ पर आपके पांचों कथन आपके सही हैं। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं है, तो आंसर होगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आज आपका, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों में सम्मिलित हैं? पहला है शोषण के विरुद्ध अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, शैक्षिक एवं सांस्कृतिक अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार। अभी वर्तमान में अगर देखा जाए तो अभी वर्तमान में हमारे मौलिक अधिकारों में छह मौलिक अधिकार वर्णित हैं, छह मौलिक अधिकार शामिल हैं, जिसमें आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार, इस शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है वो अनुच्छेद 23 और 24 में आता है, 23 और 24 जो है आपके क्या है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। समानता का अधिकार जो है आपका आर्टिकल 14 से 18 के बीच समानता का अधिकार आता है आपका। स्वतंत्रता का अधिकार जो है आर्टिकल उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर 22 तक स्वतंत्रता के अधिकार का जिक्र किया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है ये आपके अनुच्छेद 32 में आता है। शैक्षिक और सांस्कृतिक अधिकार जो यहाँ पर दिए गए हैं, यानी कि शैक्षिक और सांस्कृतिक खास करके अल्पसंख्यक समुदायों के लिए जो दिए गए हैं वो 29 से लेकर 30 के बीच में है, 29 से लेकर 30 के बीच में है। और वहीं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो 25 से लेकर 28 तक वर्णित है। संपत्ति का अधिकार पहले अनुच्छेद 31 में हुआ करता था, समझने वाली बात है, संपत्ति का अधिकार पहले अनुच्छेद 31 में हुआ करता था। हालांकि शुरुआत अपने स्टार्टिंग समय से ही ये बड़ा विवाद का विषय रहा था, तो बाद में इसे फिर हटाना पड़ा है। जब हमारे यहाँ भूमि सुधार वगैरह स्टार्ट किए गए हैं तो उसमें ये अधिकार कहीं ना कहीं बाधा बन रहा था, तो इस वजह से चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के जरिए, चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में हुआ है, उसके जरिए इस अधिकार को हटाकर अनुच्छेद 300 ए में पहुंचा दिया गया है। यानी कि ये मौलिक अधिकार ना होकर ये एक संवैधानिक अधिकार है, यानी कि मौलिक अधिकार नहीं है, ये ये संवैधानिक अधिकार है।
आपसे कभी भी पूछा जाए कि मूल रूप से मौलिक अधिकारों में कितने अधिकार वर्णित थे, तो मूल रूप से जब संविधान बनकर तैयार हुआ था उस समय हमारे सात मौलिक अधिकार थे, उसमें संपत्ति का अधिकार भी शामिल था। लेकिन चूंकि चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ है, उसके बाद संपत्ति का अधिकार यहाँ से हटा दिया गया है। ये ध्यान रखने वाली बात है। तो अभी वर्तमान में आपके छह मौलिक अधिकार बचे हैं, यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो यहाँ पर आंसर होगा सी, केवल एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। क्वेश्चन नंबर फोर है यहाँ पर, भारतीय संविधान देश के प्रत्येक नागरिक को समानता का अधिकार प्रदान करता है। संविधान के मौलिक अधिकारों में वर्णित समानता के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन सत्य है। पहला है, हमारे देश में कानून का शासन है, अर्थात कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है। सेकंड, सरकार किसी से भी उसके धर्म, जाति, समुदाय, लिंग और जन्मस्थल के आधार पर भेदभाव कर सकती है। थर्ड है आपका, सरकारी नौकरी में किसी पद पर नियुक्ति या रोजगार के मामले में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता है। चौथा है, संविधान में किसी भी तरह के छुआछूत को कानूनी रूप से गलत करार दिया गया है। तो बात करें, देखिए आपने पढ़ा होगा कि हमारे यहाँ देश में कानूनी राज है, यानी कानून का शासन है। कोई भी व्यक्ति जो है यहाँ पर कानून से ऊपर नहीं है, चाहे वो देश का राष्ट्रपति हो, प्राइम मिनिस्टर हो, कोई भी बड़े से बड़े पद पर आसीन क्यों ना हो, सभी लोग कानून के दायरे में समान हैं। यहाँ यानी कि यहाँ पर एक खेत में काम करने वाले मजदूर से लेकर एक राष्ट्रपति तक सभी के अधिकार कानूनी रूप से समान मिले हुए हैं। तो यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, हमारे देश में कानून का शासन है, अर्थात कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है। दूसरा कथन है, सरकार किसी से भी उसके धर्म, जाति, समुदाय, लिंग और जन्म स्थल के आधार पर भेदभाव कर सकती है। देखिए यहाँ पर सभी सरकारें जो हैं उनसे यही अपेक्षा की जाती है कि आर्टिकल 15 में जो वर्णित है अनुच्छेद 15 के तहत कि यहाँ पर किसी व्यक्ति के धर्म को लेकर, जाति को लेकर, समुदाय, लिंग या जन्म स्थल के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। उसे किसी भी दुकान, होटल, सिनेमाघर या सार्वजनिक स्थल में प्रवेश से नहीं रोका जाएगा। साथ ही साथ सार्वजनिक कुएं वगैरह हैं, तालाब हैं, स्नान के घाट हैं, सड़क या खेल के मैदान हैं, इन या फिर कोई सार्वजनिक भवन है, इनके इस्तेमाल से उससे वंचित नहीं किया जाएगा। ये अनुच्छेद 15 में वर्णित है। तो यहाँ सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है सरकार किसी से भी भेदभाव कर सकती है, यहाँ पर होना चाहिए भेदभाव नहीं कर सकती है। अगला है, सरकारी नौकरी में किसी पद पर नियुक्ति या रोजगार के मामले में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता है। देखिए हमारे यहाँ अनुच्छेद 16 के तहत हमारे यहाँ अवसरों की समानता रखी गई है, यानी सभी को समान रूप से अवसर दिए जाते हैं। हालांकि एक बात और ध्यान रखना, इस बात को लेकर कुछ लोग मुझे कमेंट पहले भी कर चुके हैं और आज भी मैं बता रहा हूं, संविधान जो है, संविधान को यहाँ पर समानता के दायरे में ही रखा है। संविधान सॉरी संविधान में बोल रहा हूँ, आरक्षण वाला जो प्रावधान है, संविधान बोल गया मैं वहां पर, आरक्षण वाला प्रावधान है वो आपके जो आर्टिकल 16 में अवसरों की समानता है इसका हनन नहीं माना जाता है।
यानी कि इस तरह की जो व्यवस्था रखी है, आरक्षण वाला प्रावधान रखा है, तो इसलिए रखा है ताकि कुछ जो जातियां हैं जो सामाजिक पायदान पर काफ़ी पिछड़ी रही हैं वो भी समाज की मुख्य धारा में आ सकें। यानी समानता का मतलब यहाँ पर साफ साफ कहना है यहाँ पर यह है कि हर आदमी को उसकी क्षमता के अनुसार काम करने का समान अवसर उपलब्ध हो, तो इस वजह से यहाँ पर संविधान में आरक्षण दिया गया है और संविधान में स्पष्ट रूप से इस बात को लेकर प्रतिपुष्टि भी की गई है। तो यहाँ पर जो सम, यहाँ पर आरक्षण की यहाँ पर बात आ जाती है तो ये कभी कंफ्यूज नहीं होना है कि एक तरफ तो आरक्षण समानता की बात हो रही है, अवसरों की समानता की बात हो रही है, दूसरी ओर आरक्षण भी दिया गया है। तो आरक्षण को लेकर यहाँ पर वैलिड तर्क भी दिया गया है संविधान में, आपकी किताब में भी वैलिड तर्क दिया गया है, तो उसे आपको हमेशा याद रखना है। तो यहाँ पर थर्ड वाला कथन बिल्कुल सही है। चौथा है, संविधान में किसी भी तरह के छुआछूत को कानूनी रूप से गलत करार दिया है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि हमारे यहाँ एक लंबे समय से छुआछूत का जो प्रचलन रहा है, यानी हमारे भारतीय इतिहास में सबसे बड़ा कलंक यही है कि हमारे यहाँ लंबे समय से छुआछूत का प्रचलन रहा है। उस छुआछूत का उन्मूलन करने के लिए हमारे यहाँ आर्टिकल 17 में, अनुच्छेद 17 में जो है, जिस जो कि अनटचेबिलिटी से संबंधित है, तो यहाँ पर अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए आर्टिकल बनाया गया है। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के साथ छुआछूत का व्यवहार करता है तो उसके यानी उसके खिलाफ जो है यहाँ पर विधिक कार्रवाई की जाएगी। अनुच्छेद 17 के तहत उसके खिलाफ विधिक कार्रवाई का प्रावधान रखा गया है। तो यहाँ पर चौथा वाला कथन भी यहाँ पर सही है। यहाँ पर कथन जो है आपके 1, 3 और 4 सही हैं, तो आंसर है आपका बी, केवल 1, 3 और 4। क्वेश्चन नंबर 5 है आज आपका, हमारा संविधान देश के सभी नागरिकों को बाधा रहित स्वतंत्रता प्रदान करता है। संविधान में वर्णित स्वतंत्रता के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, शांतिपूर्ण सम्मेलन का अधिकार, संगठन और संघ बनाने का अधिकार, देश में कहीं भी आने जाने व बसने का अधिकार, कोई भी काम धंधा करने व पेशा चुनने का अधिकार। देखिए हमारे यहाँ जो स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, यानी कि जो आपके अनुच्छेद 19 में स्वतंत्रता का जो अधिकार रखा गया है, हालांकि स्वतंत्रता का अधिकार 19 से लेकर 22 तक है, लेकिन जो स्पेशल रूप से आपका अनुच्छेद 19 में रखा गया है, यानी कि जो स्वतंत्रता का अधिकार है, वहाँ पर छह तरह की स्वतंत्रताओं का जिक्र किया गया है। उन छह तरह की में आपकी एक तो अभिव्यक्ति स्वतंत्रता का अधिकार है, या यानी कि आप अपने विचारों को अभिव्यक्त कर सकते हैं बोलकर, लिखकर, पंपलेट छापकर। दूसरी बात शांतिपूर्ण सम्मेलन कर सकते हैं, यानी आप अपनी बात विचार रख सकते हैं, अपने लोगों को गैदर कर सकते हैं। तो ऐसे करके यहाँ पर आपको ये शांतिपूर्ण सम्मेलन का अधिकार दिया गया है। संगठन और संघ बनाने का अधिकार है, यानी आप कोई संगठन बना सकते हैं, संघ बना सकते हैं, सहकारी समितियां वगैरह बना सकते हैं। देश में कहीं भी आने जाने का अधिकार है, ये देखिए ये चौथा अधिकार हुआ। और देश में कहीं भी बसने का अधिकार, ये पांचवा अधिकार हुआ। यानी आप देश में, देश के किसी भी कोने में आ जा सकते हैं, आबाद रूप से संचरण कर सकते हैं, किसी राज्य क्षेत्र में आप जो है घूम सकते हैं, वहाँ पर आप निवास कर सकते हैं। कोई भी काम धंधा करने और पेशा चुनने की आज़ादी है, आपको कोई भी बाध्य नहीं कर सकता है। जैसा कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि हमारे यहाँ जाति व्यवस्था में क्या है, जाति व्यवस्था में आपका क्या काम होगा पहले से निर्धारित है। तो क्या होता था, गांव में कुछ निचली जातियों के लोगों को बाध्य किया जाता था कि आप यही पेशा अपनाएंगे, ये आपका पैतृक पेशा है, जातिगत पेशा है। तो इसके खिलाफ ये यहाँ पर रखा गया है प्रावधान मौलिक अधिकारों में कि आपको आज़ादी है, आप जो पेशा अपनाना चाहें, जरूरी नहीं आप अपना जातिगत पेशा अपनाएं, आपको जो भी अच्छा लगे, आपके अंदर जो भी क्षमता है, आपकी योग्यता है, आप वही पेशा अपनाएं, आपको कोई यहाँ पर बाध्य नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर सभी कथन सही है आपका, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांचवा कथन यहाँ पर सही है। तो आंसर है डी, यानी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर छह है आज आपका, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है। पहला है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत बोलने, लिखने और कला के विभिन्न रूपों में स्वयं को व्यक्त करना शामिल है। हम अपने विचारों को पर्चा छापकर या अखबारों पत्रिकाओं में लिख लिखकर भी व्यक्त कर सकते हैं। थर्ड है, जरूरत पड़ने पर इस स्वतंत्रता का उपयोग करके लोगों को सरकार के खिलाफ बगावत के लिए उकसा सकते हैं। चौथा है, इस स्वतंत्रता का उपयोग करके किसी व्यक्ति या समुदाय के खिलाफ हिंसा को नहीं भड़का सकते। जैसा कि आप ये बात जानते होंगे अभिव्यक्ति की आज़ादी के बारे में कि अभिव्यक्ति की आज़ादी में हमें बोलने, लिखने और कला के विभिन्न रूपों में स्वयं को व्यक्त करने की यहाँ पर आज़ादी हमें दी गई है। और आप जब दूसरों से आप स्वतंत्र रूप से विचार विमर्श करते हैं, संवाद करते हैं, तो हम अपने ऐसे करके हमारे अंदर हमारे विचारों का, हमारी व्यक्तित्व का विकास होता है। तो ये अभिव्यक्ति की आज़ादी होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारे यहाँ अभिव्यक्ति की आज़ादी के तहत हमें बोलने, लिखने, कला के विभिन्न रूपों में स्वयं को व्यक्त करने की आज़ादी दी गई है। सेकंड है, हम अपने विचारों को, यानी हमारे माइंड में जो भी विचार हैं, जो भी कुछ चल रहा है, उसको हम यहाँ पर पर्चा में छाप कर, पंपलेट के रूप में छाप पाकर, अखबारों में लिख लिख कर, तो इन सब के जरिए अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं। तो सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है यहाँ पर। थर्ड है, जरूरत पड़ने पर इस स्वतंत्रता का उपयोग, इस स्वतंत्रता का मतलब अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उपयोग करके लोगों को सरकार के खिलाफ बगावत के लिए उकसा सकते हैं। हमेशा ध्यान देने वाली बात यह है, अगर हम सरकार से हमारी शिकायत है, हमें सरकार की कुछ कार्यशैली पसंद नहीं आ रही है, सरकार के काम पसंद नहीं आ रहे हैं, तो लोकतंत्र में यहाँ पर लोकतांत्रिक तरीके से उसका विरोध करने की, आलोचना करने की आज़ादी दी गई है। हालांकि लोकतंत्र में आपको अभिव्यक्ति के नाम पर किसी सरकार के खिलाफ बगावत की अनुमति बिल्कुल नहीं दी गई। बगावत का मतलब ये होता है तख्ता पलट कर देना, आप आक्रामक रवैया अपना लें। आक्रामक का मतलब क्या है, तोड़फोड़, हिंसा, आगजनी वगैरह करवाएं, इस तरह की अभिव्यक्त आज़ादी नहीं दी गई है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, अगर आप किसी सरकार से असंतुष्ट हैं तो आप उसकी आलोचना कर सकते हैं, उसका ध्यान केंद्रीय मुद्दे पर ला सकते हैं। केंद्रीय मुद्दे पर ध्यान लाने के लिए आप लिख से लिख सकते हैं, पंपलेट छाप सकते हैं। लेकिन आप ये कहें कि हम तख्ता पलट करवाएंगे, हम हिंसा फैलवाएंगे, हम दंगे फसाद करवाएंगे सरकार पर दबाव बनाने के लिए, सरकार अपनी, सरकार को अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ जाए इस तरह से, तो आप ये कृत्य बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर थर्ड वाला कथन असत्य हो जाएगा।
चौथा है, इस स्वतंत्रता का उपयोग करके किसी व्यक्ति या समुदाय के खिलाफ हिंसा को नहीं भड़का सकते। यानी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, आपकी जो भी अभिव्यक्ति आज़ादी है उसका मतलब ये नहीं है कि आप दूसरों के अधिकार या दूसरों, दूसरे व्यक्तियों पर छींटाकशी करें, किसी दूसरे धर्म के बारे में अनाप शनाप बोलें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं और ऐसा करने की आपको बिल्कुल आज़ादी यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर चौथा वाला कथन भी बिल्कुल सही है। केवल एक दो चार कथन सही है। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, तीसरा वाला कथन असत्य है, तो आंसर है आपका सी, केवल थर्ड। क्वेश्चन नंबर सेवन है आज आपका, संविधान के अनुसार किसी भी व्यक्ति को उसके जीने के अधिकार और निजी स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता है। संविधान में वर्णित प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है। पहला है, किसी भी व्यक्ति को उसके जीने के अधिकार और निजी स्वतंत्रता से कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जा सकता है। दोषी सिद्ध हुए नागरिक को कानूनी आधार पर उसके जीवन के अधिकार और निजी अधिकार, निजी स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित किया जा सकता है। इस अधिकार में नागरिक को स्वच्छ पर्यावरण, स्वास्थ्य का अधिकार एवं आश्रय आदि अधिकार भी प्रदान किए गए हैं। देखिए, यहाँ पर आप लोग ये बात तो जानते होंगे, जैसा कि हमारा संविधान कहता है, हम किसी व्यक्ति से उसको जबरन किसी व्यक्ति के प्राण नहीं ले सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति ने मान लीजिए कोई जघन्य अपराध किया, जघन्य कृत्य किया है, तो उसको सजा कौन देगा? न्यायालय देगा। तो न्यायालय ही वहाँ पर विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया के द्वारा ही उसके प्राण ले सकता है। यानी कि मान लीजिए फांसी की सजा हुई और फांसी की सजा के बाद उसके जो प्राण ले लिए गए, तो फांसी की सजा के पीछे जो प्रोसीजर चला है, पूरी जो कार्रवाइयाँ हुई हैं, उसके उपरांत फांसी की सजा हुई है। रैंडमली नहीं हो गई है, किसी को पकड़ लिया हमने फांसी की सजा दे दी, रैंडमली नहीं हुई है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि किसी व्यक्ति को उसके जीने के अधिकार और निजी स्वतंत्रता से कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जा सकता है। और जो दोषी सिद्ध हुआ जो नागरिक है, उसको कानूनी आधार पर उसके अपने जीवन के अधिकार से भी हाथ धोना पड़ेगा और जो भी निजी स्वतंत्रता उसे दी गई है उससे भी वंचित कर दिया जाएगा। यानी ये प्रावधान किया गया है। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी जघन्य अपराध में अपराधी पाया जाता है तो हमारे संविधान में उसको जो स्वतंत्रता के अधिकार दिए गए हैं वो छीन लिए जाते हैं। तो यहाँ सेकंड वाला कथन भी सही है। देखिए, जैसे जैसे आगे हम बढ़ते जा रहे हैं, हमारे जो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता वाला अधिकार है, इसमें तमाम नए नए अधिकार जुड़ते जा रहे हैं, क्योंकि ये जीवन से संबंधित अधिकार है। तो वर्तमान समय में, हाल के समय में यहाँ पर लगभग बहुत सारे अधिकार जुड़ गए हैं। तो यहाँ पर हर नागरिक को स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, आश्रय आदि का अधिकार, ये भी इसमें शामिल हो गए हैं। तो यहाँ थर्ड वाला कथन भी यहाँ पर सही है। यहाँ पर तीनों ही कथन सही हैं, तो आंसर है आपका डी, क्योंकि यहाँ पर इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट है आज आपका, संविधान का अनुच्छेद 22 किसी व्यक्ति को गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण प्रदान करता है। निरोध एवं गिरफ्तारी से संरक्षण अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन यहाँ पर सही है।
पहला है, गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को उसकी गिरफ्तारी और हिरासत में लेने के कारणों की जानकारी देनी होती है। सेकंड, गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को सबसे निकट के मजिस्ट्रेट के सामने गिरफ्तारी के 24 घंटों के अंदर इसमें यात्रा का समय छोड़कर प्रस्तुत करना होता है। थर्ड, गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को वकील से विचार विमर्श करने और अपने बचाव के लिए वकील रखने का अधिकार होता है। देखिए, हमारे यहाँ जो अनुच्छेद 22 है लिखा हुआ है ऊपर, ये किसी व्यक्ति को गिरफ्तारी या और निरोध से संरक्षण प्रदान करता है, यानी कि आप किसी को रैंडमली जबरन कैद करके नहीं रख सकते हैं, तो उसके बारे में यहाँ पे प्रावधान बताया गया है। यानी आप जब किसी को अरेस्ट करने जाएंगे तो आपको उसकी जानकारी देनी होगी, यानी गिरफ्तार या हिरासत में कोई व्यक्ति आप ले रहे हैं तो उसकी गिरफ्तारी और हिरासत में लेने के कारण आपको बताने होंगे कि किस जुर्म में आप उसे जो अंदर कर रहे हैं, किस जुर्म में आप पकड़ कर उसे ले जा रहे हैं। तो पहला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। दूसरा कथन यहाँ पर है, गिरफ्तार या हिरासत में लिया गया व्यक्ति है, इसको सबसे निकट के मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटों के अंदर, यहाँ पर लिखा हुआ है यात्रा का समय छोड़कर, जी नहीं, यहाँ पर यात्रा का समय जोड़कर 24 घंटे के अंदर अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा। तो मजिस्ट्रेट तय करेंगे ये इस व्यक्ति का क्या होगा, बेल दी जाएगी या फिर जेल में पहुंचाया जाएगा, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, यात्रा का समय छोड़कर नहीं है बल्कि यात्रा का समय जोड़कर, जो भी समय लगे आधा घंटा एक घंटा, वो इसमें जोड़कर 24 घंटे में जोड़कर यहाँ पर तब प्रस्तुत किया जाएगा। तो यहाँ सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ लिखा गया है यात्रा का समय छोड़कर, नहीं, यात्रा का समय 24 घंटों में जोड़कर तब यहाँ पर लगाया जाता है। थर्ड है, गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को वकील से विचार विमर्श करने और अपने बचाव के लिए वकील रखने का अधिकार है। हमारे कानून में किसी व्यक्ति को अपनी बात, चाहे वो अपराधी बेशक क्यों ना हो, अपनी बात पूरी रखने का पूरा पूरा अधिकार दिया गया है। तो हर व्यक्ति, चाहे वो मुजरिम हो या ना हो, उसे अपने वकील से विचार विमर्श करने का अधिकार है, अपने बचाव में वकील रखने का अधिकार प्राप्त है। तो थर्ड वाला कथन यहाँ पर सही है। यहाँ पर पहला और तीसरा कथन सही है, तो आंसर है आपका ए, केवल एक और तीन। क्वेश्चन नंबर 9 है आज आपका, नवा प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान में शोषण को रोकने के लिए कड़े प्रावधान रखे गए हैं। शोषण के खिलाफ अधिकार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। देखिए, मनुष्य जाति के अवैध व्यापार का निषेध, किसी किस्म के बेगार या जबरन काम करवाने का निषेध, बधुआ मजदूरी पर रोक, बाल मजदूरी पर रोक। आप सभी जानते होंगे हमारे संविधान ने खास करके जो तीन बुराइयां थीं उन्हें गैर कानूनी घोषित कर दिया, जिसमें सबसे ज़्यादा आप जानते होंगे कि मनुष्य जाति के अवैध व्यापार का निषेध। अवैध व्यापार का मतलब क्या है? जैसे आप जानते होंगे लड़कियां वगैरह को कैप्चर करके ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, यानी उन्हें खरीदा बेचा जाता है, खरीद फरोख्त होती है, छोटे छोटे बच्चों की खरीद फरोख्त होती है। तो इस तरह की ह्यूमन ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, यानी कि जो मानव का अवैध व्यापार है, ये पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है। यानी कि खास करके महिलाएं इस बात की बहुत ज़्यादा शिकार होती हैं। महिलाएं जो है आप देखते होंगे जो आपके जो है यहाँ पर अनैतिक कार्य हैं उनके लिए महिलाओं को जबरन यहाँ पे कैप्चर किया जाता है, उनकी ट्रैफिकिंग की जाती है। तो इस तरह के कार्यों को यहाँ पर पूरी तरह से कानूनी रूप से प्रतिबंधित किया हुआ है। सेकंड है, किसी किस्म के बेगार या जबरन काम करवाने का निषेध, यानी आप किसी व्यक्ति से जबरन काम नहीं करवा सकते हैं, बेगार नहीं करवा सकते। बेगार का मतलब क्या है कि आप उसे बिल्कुल मेहनताना ही नहीं दें, आप पूरे दिन अपने खेत में काम करवाएं, उसे बिल्कुल उसकी मेहनताना ही नहीं दें, इस तरह का काम आप नहीं करवा सकते हैं। बंधुआ मजदूरी पर रोक। बंधुआ मजदूरी का मतलब क्या है कि आपने किसी व्यक्ति से कॉन्टैक्ट कर लिया कि आपको ये काम करना ही करना है, अब चाहे उस व्यक्ति की क्षमता है या नहीं है, वो काम करने में सक्षम है या नहीं है, लेकिन आप उसे जबरन उसे बंद करवा के काम करवा रहे हैं। खास करके जो ईंट भट्टे वगैरह होते हैं उनमें ये स्थिति देखने को मिलती है, तो आप किसी को बंधुआ मजदूर नहीं बना सकते हैं। तो यह थर्ड वाला कथन भी सही है। बाल मजदूरी पर रिपोर्ट। देखिए बाल मजदूरी का मतलब क्या है, यहाँ पर हमारे संविधान में ये बात बहुत स्पष्ट तरीके से लिखी गई है कि किसी भी कारखाने में कोई भी यहाँ पर जो, जो भी कारखाना है, यानी बाल मजदूरी के तहत यहाँ पर ये रखा गया है, किसी कारखाने, खदान या रेलवे या बंदरगाह जैसे खतरनाक काम में चौदह वर्ष से कम आयु का कोई भी बच्चा संलिप्त नहीं किया जाएगा। चौदह वर्ष से कम आयु का कोई बच्चा काम पर नहीं रखा जाएगा। तो यहाँ पर बाल मजदूरी पर रोक ऐसे करके लगाई गई है, तो ये आपके शोषण के रोकने के अधिकार यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर चारों ही कथन सही हैं, तो आंसर है आपका डी, यानी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर दस है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। भारत के अधिकांश लोग अलग अलग धर्मों को मानते हैं। भारतीय संविधान में वर्णित लोगों की धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है। पहला है, अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। हर धार्मिक समूह या पंथ को अपने धार्मिक कामकाज का प्रबंधन करने की आज़ादी। कोई भी धार्मिक समूह को किसी भी व्यक्ति को झांसा देकर, फरेब करके, लालच देकर उसे धर्म परिवर्तन करा सकता है। चौथा है, सरकार किसी धर्म या धार्मिक संस्था को बढ़ावा देने या उसके रखरखाव के लिए किसी व्यक्ति को कर देने के लिए मजबूर नहीं कर सकती है। पांचवा है, सरकारी शैक्षिक संस्थानों में किसी किस्म का धार्मिक निर्देश नहीं होना चाहिए। देखिए, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है और इस बात को ध्यान में रखते हुए हमने अपने देश में मौजूद जितने भी धर्म के रहने वाले लोग हैं उन सभी की धार्मिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित किया है। तो धार्मिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित कैसे किया जा सकता है, इसको हमने धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के रूप में मौलिक अधिकारों में वर्णित कर दिया है ताकि सभी धर्मों के जो लोग हमारे यहाँ रह रहे हैं उन सभी की स्वतंत्रता बनी रहे। तो इसमें पहला अधिकार तो यही आ जाता है कि अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मान्य आचरण और प्रचार करने की आज़ादी है आपको। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि हर धार्मिक समूह, पंथ अपने धार्मिक कामकाज का प्रबंधन करने की आज़ादी है, यानी आप कोई भी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा जो भी हो आप उसका प्रबंधन कर सकते हैं, उसमें सरकार हस्तक्षेप नहीं करेगी। सेकंड वाला कथन सही है।
तीसरी बात यह है, यहाँ पर आप, आपको धार्मिक स्वतंत्रता का मतलब ये नहीं है कि आप किसी व्यक्ति को झांसी में लाकर, किसी व्यक्ति को जो है फरेब करके, लालच देकर या पैसे देकर जो धर्मांतरण करवा दें, इस तरह की आपको यहाँ पर आज़ादी नहीं है। यानी इस तरह की जो आप कृत्य कर रहे हैं वो कानूनी रूप से गलत है। या थर्ड वाला कथन असत्य है। यानी कोई भी यहाँ पर धार्मिक समूह किसी व्यक्ति को झांसा देकर, फरेब करके या लालच लालच देकर या उसे धर्म परिवर्तन नहीं करा सकता है। आगे है यहाँ पर आ, सरकार किसी धर्म या धार्मिक संस्था को बढ़ावा देने या उसके रखरखाव के लिए किसी व्यक्ति को कर देने के लिए मजबूर नहीं कर सकती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत हमारा एक धर्मनिरपेक्ष देश है, तो हमारे यहाँ सरकार के लिए भी ये प्रावधान रखा है कि सरकार किसी भी व्यक्ति को यहाँ पर फोर्स नहीं कर सकती है कि आप पर्टिकुलर किसी धर्म के लिए अपना पैसा दीजिए या टैक्स दीजिए। तो यहाँ चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है। सरकारी शैक्षिक संस्थानों में किसी किस्म का धार्मिक निर्देश नहीं होना चाहिए। देखिए, यहाँ पर खास करके जो सरकारी शैक्षिक संस्थान है उनसे ये अपेक्षा की गई है कि वहाँ पर सभी धर्मों को समान रूप से मान्यता दी जाएगी, किसी एक पर्टिकुलर धर्म का निर्देश यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। और वहीं प्राइवेट संस्थान वगैरह हैं उनसे भी यही अपेक्षा की गई है, अगर आप इस तरह का काम कर रहे हैं, यानी कोई शैक्षिक संस्थान है आप धार्मिक निर्देश दे रहे हैं, तो आपके जो स्कूली आवर हैं या फिर जो शिक्षण की शिक्षण की जो गतिविधियाँ उनके बाद ये दे सकते हैं। और इसमें भी आप फोर्स नहीं कर सकते हैं किसी व्यक्ति को, यानी जो बच्चा लेना चाह रहा है, जिसके गार्जियन अलाउ कर रहे हैं, उसे आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर पांचवा कथन भी सही है। यहाँ पर केवल तीसरा वाला कथन असत्य है, तो आंसर है बी, केवल थर्ड। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हमारे संविधान में अल्पसंख्यकों को उनकी भाषा, संस्कृति और धर्म को संरक्षित करने का अधिकार है। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यक वर्गों को मिले अधिकारों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, यानी जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है उनको जो अधिकार मिले हैं उनके संबंध में यहाँ पर कथन पूछा गया है कि कौन सा सही है। पहला है, नागरिकों में विशिष्ट भाषा या संस्कृत वाले किसी भी समूह को अपनी भाषा और संस्कृत को बचाने का अधिकार है। सेकंड, किसी भी सरकारी या सरकारी अनुदान पाने वाले शैक्षिक संस्थान में किसी नागरिक को धर्म या भाषा के आधार पर दाखिला लेने से नहीं रोका जा सकता है। सभी अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद का शैक्षिक संस्थान स्थापित करने और चलाने का अधिकार नहीं है। देखिए, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो आपको पता है हमने 1947 का सबसे गंभीर विभाजन भी देखा था और विभाजन के उपरांत हमने एक लंबा खूनी संघर्ष भी देखा था, लगभग 20 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे। तो हमारे संविधान निर्माताओं के माइंड में ये बात बहुत स्पष्ट तरीके से थी कि हमारे देश में जो भी रहने वाले अल्पसंख्यक समुदाय हैं वो कभी ये महसूस ना करें कि हमारे साथ भेदभाव हो रहा है, हमें दबाया गया है, वो कभी ऐसा महसूस ना करें, उन्हें भी बराबरी का अधिकार दिया जाए। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए जब भी हमारा संविधान बन के तैयार हुआ है तो यहाँ पर अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण के लिए यहाँ पर अल्पसंख्यकों को उनकी भाषा, संस्कृति और धर्म को बचाने के लिए एक मौलिक अधिकार के रूप में उन्हें अधिकार प्रदान किया गया है। तो यहाँ पर पहला कथन बिल्कुल सही है कि नागरिकों में विशिष्ट भाषा या संस्कृति वाले किसी भी समूह को अपनी भाषा और संस्कृति को बचाने का अधिकार है।
सेकंड, किसी भी सरकारी या सरकारी अनुदान पाने वाले शैक्षिक संस्थान में किसी नागरिक को धर्म या भाषा के आधार पर दाखिला देने से नहीं रोका जा सकता। यानी आप किसी व्यक्ति को धर्म के आधार पर दाखिला लेने से नहीं रोक सकते हैं, केवल इस आधार पर कि वो पर्टिकुलर एक धर्म का है, पर्टिकुलर इस एक धार्मिक समुदाय की गतिविधियों को फॉलो करता है, तो इस पर्टिकुलर एक धार्मिक समुदाय की वेशभूषा का अनुपालन करता है, इस आधार पर आप किसी को दाखिला लेने से नहीं रोक सकते हैं। थर्ड है, सभी अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद का शैक्षिक संस्थान स्थापित करने और चलाने का अधिकार नहीं है। देखिए, यहाँ पर अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी शिक्षा की समृद्धि के लिए, शिक्षा आगे बढ़ाने के लिए, अपनी धर्म या भाषा को आगे ले जाने के लिए जो यहाँ पर अपनी पसंद के शैक्षिक संस्थान स्थापित करने की आज़ादी दी गई है। अनुच्छेद तीस के तहत इन्हें आज़ादी ये प्रदान की गई है। तो यहाँ पर थर्ड कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है अधिकार नहीं, अधिकार है। सभी अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद का शैक्षिक संस्थान स्थापित करने और चलाने का अधिकार संविधान में दिया गया है। तो यहाँ पर कथन जो है आपका केवल एक और दो कथन सत्य है, तो आंसर है आपका सी, केवल एक और दो। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अधिकारों को मात्र संविधान में वर्णित कर देने से यह नागरिकों को नहीं मिल सकते जब तक कि उन्हें प्रभावी तरीके से लागू करने की गारंटी ना हो। भारतीय संविधान निर्माताओं द्वारा मौलिक अधिकारों के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए बनाए गए प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है। पहला है, संविधान निर्माताओं ने मौलिक अधिकारों की रक्षा करने वाले संवैधानिक उपचार के अधिकार को एक को भी एक मौलिक अधिकार के तहत रखा है। सेकंड, जवाहरलाल नेहरू ने संवैधानिक उपचार के अधिकार को हमारे संविधान की आत्मा और हृदय कहा था। थर्ड है, संसद मौलिक अधिकारों में कटौती वाला कानून बना सकती है। पांच चौथा है, सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालयों को मौलिक अधिकार लागू कराने के मामले में निर्देश देने, आदेश या रिट जारी करने का अधिकार है। तो देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है कि कोई भी सरकार हो या कोई भी यहाँ पर अधिकार हो, उसे कानून में यानी उसे संविधान में लिख देने से वो प्राप्त नहीं हो जाता है कि आपने केवल लिख दिया है, उसको कोई गारंटी देने वाला नहीं है कि भाई ये हम इस पर क्लेम कर ही सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, इससे वो मिल नहीं जाता है। तो संविधान निर्माताओं के माइंड में हमारी ये भी बात थी कि हम इसे केवल लिख नहीं रहे हैं कि हमने अपने यहाँ ऐसा कर केवल लिख दिया हो अपने यहाँ कि हमने मौलिक अधिकार दिए हैं और वो प्रभावी बिल्कुल ना हो एक परसेंट भी, तो ऐसा बिल्कुल ना होने पाए। इसलिए इन्होंने संवैधानिक उपचारों का भी प्रावधान रखा। नहीं, संवैधानिक उपचारों का प्रावधान इसलिए रखा, किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वो व्यक्ति उसको जो है अधिकार दिया गया है कि वो इसके खिलाफ न्यायालय में अपील कर सकता है, न्यायालय में शरण में जा सकता है। तो यहाँ पर पहला कथन वही है कि संविधान निर्माताओं ने मौलिक अधिकारों की रक्षा करने वाले संवैधानिक उपचार के अधिकार को एक मौलिक अधिकार के तहत रखा है और आपका ये संवैधानिक उपचार का अधिकार जो है अनुच्छेद बत्तीस के तहत वर्णित किया गया है, आर्टिकल थर्टी टू के तहत वर्णित किया गया है।
जवाहरलाल नेहरू ने संवैधानिक उपचार के अधिकार को हमारे संविधान की आत्मा और हृदय कहा। देखिए सेकंड वाला कथन गलत है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने यहाँ पर जो है, जो आपका संवैधानिक उपचार वाला जो प्रावधान है, इसको संविधान की हृदय और आत्मा कहा है। ध्यान रखना, कई बार पूछा गया है किस महापुरुष ने जो है, जो आपके संवैधानिक उपचारों वाला अधिकार है, इसको संविधान की आत्मा या हृदय कहा है, ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा है। तो सेकंड वाला कथन असत्य है। संसद मौलिक अधिकारों में कटौती वाला कानून बना सकती है। देखिए मौलिक अधिकारों में खुद से ये, ये बात कही गई है कि संसद किसी कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकती है जो कि मौलिक अधिकारों में कटौती कर, करने वाला हो। हालांकि जरूरत पड़ने पर आपातकाल की स्थिति में कुछ मौलिक अधिकारों यहाँ पर निष्प्रभावी कर दिए जाते हैं, लेकिन फिर, फिर भी कुछ अधिकार जो है यहाँ पर प्रभावी रखे जाते हैं। लेकिन संसद यहाँ पर मौलिक अधिकारों को खत्म करने वाला या मौलिक अधिकारों में कटौती करने वाला कोई भी कानून नहीं बना सकती है। अगर वो ऐसा करती है तो यहाँ पर संविधान के मूल ढांचे का हनन होगा। और इसके बारे में पहले ही सुप्रीम कोर्ट टिप्पणी कर चुका है। और आपको बताना है कि कौन से मामले में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के मूल ढांचे वाली टिप्पणी की है, ये आपको बताना है। कमेंट में आपको बताएंगे, ठीक है। आप कमेंट में हमें आंसर यहाँ पर बताएंगे कि किस मामले में संविधान ने स्पष्ट कर दिया है संसद कोई भी इस प्रकार का कानून नहीं बना सकती है जिससे कि संविधान के मूल ढांचे को क्षति पहुंचे। ये कौन से जो है यहाँ पर केस में जो है ये डिसीजन दिया था। तो यहाँ थर्ड वाला कथन भी सही है। चौथा है, सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालयों को मौलिक अधिकार लागू कराने के मामले में निर्देश देने, आदेश या रिट जारी करने का अधिकार है। देखिए किसी व्यक्ति के अधिकारों का अगर हनन हो रहा है तो मौलिक अधिकारों के हनन के लिए आर्टिकल 32 के तहत वो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट की शरण में जा सकता है। वहीं आर्टिकल 226 के तहत वो हाई कोर्ट्स की शरण में जा सकता है, यानी संबंधित राज्य के जो भी हाई कोर्ट में वो पड़ता है उसकी शरण में वो जा सकता है। और दोनों को ही रिट जारी करने का अधिकार है, यानी लेख जारी करने का अधिकार है। सरकार के लिए लेख जारी करेंगे ये लोग कि इन लोगों के अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप क्या कर रहे हैं, तो ये अधिकार है। हालांकि यहाँ पर कुछ और भी मामलों में जैसे सामाजिक या सार्वजनिक हित का कोई जुड़ा हुआ मामला हो जिसमें किसी एक समुदाय के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, तो फिर पीआईएल के माध्यम से कोई भी जनहित याचिका यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को डाल सकता है। ईमेल के द्वारा, पत्र के द्वारा जनहित याचिका भी आज भी एक्सेप्ट हो रही है। तो यहाँ पर अगर कोई सामाजिक रूप से जुड़ा हुआ मामला है, सबके हिस्से जुड़ा हुआ मामला है और किसी समुदाय के सार्वजनिक हितों का हनन हो रहा है, तो उस स्थिति में यहाँ पर पीआईएल भी डाली जा सकती है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट्स में। तो यहाँ पर चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर पूछा गया है, देखिए यहाँ पर थर्ड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है संसद मौलिक अधिकारों में कटौती वाला कानून बना सकती है, कानून नहीं बना सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है, केवल एक और चार कथन सत्य है, तो आंसर है आपका डी, केवल एक और चार। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका, ये आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संदर्भ में पूछा गया है और इसके बारे में पूछा है कौन सा कथन असत्य है। पहला है, इस आयोग का गठन उन्नीस सौ बानवे में किया गया। यह आयोग भी न्यायपालिका की तरह सरकार से स्वतंत्र होता है।
सेकंड, आयोग में राष्ट्रपति द्वारा आमतौर पर सेवानिवृत्त जज, अधिकारी या प्रमुख नागरिकों की नियुक्ति की जाती है। यह मानवाधिकार से संबंधित अदालती मामलों में भी अपना फैसला दे सकता है या खुद किसी को सजा भी दे सकता है। चौथा है, आयोग अपनी रिपोर्ट या सुझाव सरकार को दे जो है देता है या पीड़ितों की तरफ से स्वयं न्यायालय में अपील करता है। पांचवा, यह किसी भी अदालत की तरह चश्मदीद गवाहों को सम्मन भेजकर बुला सकता है, किसी भी सरकारी अधिकारी से पूछताछ कर सकता है या किसी भी सरकारी दस्तावेज की मांग कर सकता है, किसी भी जेल में जांच कर सकता है या घटनास्थल पर अपनी जांच टीम भेज सकता है। देखिए, ये बात आप जानते होंगे, लगातार आप पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं आप देखेंगे जो मानवाधिकार के प्रति बढ़ती जागरूकता और मानव गरिमा को लेकर जो संघर्ष हुए हैं, उनके उपरांत ये सहमति निकली है तमाम अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने कि मानव के अधिकारों को बचाने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन यहाँ पर बनाया जाए। और जब अंतर्राष्ट्रीय संगठन बन गया तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन में भारत ने भी यहाँ पर जो है यहाँ पर हस्ताक्षर किए, भारत ने भी प्रतिबद्धि यहाँ पर कह सकते हैं प्रतिबद्धता जताई कि हम अपने देश में भी अपने देश के नागरिकों के अधिकार को लेकर एक मानवाधिकार संगठन स्थापित करेंगे। तो ऐसे करके हमारे यहाँ एक मानवाधिकार आयोग बनाया गया है। यहाँ पर हमारे यहाँ आयोग का जो गठन है वो उन्नीस सौ बानवे में नहीं बल्कि उन्नीस सौ तिरानवे में आयोग का गठन किया गया है। और यह आयोग जो है हमारे यहाँ न्यायपालिका की तरह सरकार से स्वतंत्र होता है, नहीं सरकार के दबाव में नहीं होता है, बल्कि सरकार से बिल्कुल स्वतंत्र आयोग है ये। तो यहाँ पहला वाला कथन गलत हो जाएगा, उन्नीस सौ बानवे में नहीं बल्कि उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया गया है। किस तरह से यहाँ पर नियुक्त प्रक्रिया वगैरह है, देखिए आयोग पे जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करते हैं और इसमें आमतौर पर सेवानिवृत्त जज हैं, अधिकारी हैं या प्रमुख नागरिकों की नियुक्ति यहाँ पर की जाती है। और नियुक्त करने का काम कौन है, राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति करते हैं। तो यह सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। थर्ड है आपका, यह मानवाधिकार से संबंधित अदालती मामलों में भी अपना फैसला दे सकता है या खुद किसी को सजा भी दे सकता है। देखिए यहाँ ध्यान देने वाली बात है, मान लीजिए कोई मामला जो है न्यायालय में लंबित है, न्यायालय में मामला चल रहा है, न्यायालय उस पर सुनवाई कर रहा है, तो ये अपना उसमें फैसला नहीं दे सकता है, ठीक है। खुद किसी को सजा भी नहीं दे सकता है। इसकी जो जो है कार्यशैली है या फिर इसको कार्य करने की प्रकृति है वो आप कह सकते हैं अपीली है, यानी कि ये किसी कोई भी मामला पाता है जो कि न्यायालय के संज्ञान में नहीं है, उस मामले को ढूंढ कर निकालता है, उसके खिलाफ सबूत जुटाता है और फिर न्यायालय में अपील करता है कि संबंधित व्यक्ति ने ये ये अपराध किया है, ये ये सरकार ने अपराध किया है लोगों के प्रति, तो आप इन्हें सजा दीजिए। तो न्यायालय का कार्य है सजा देना, ना कि इसका। तो यहाँ पर थर्ड वाला कथन गलत हो जाएगा। चौथा है, आयोग अपनी रिपोर्ट या सुझाव सरकार को देता है और यह या पीड़ितों की तरफ से स्वयं न्यायालय में अपील करता है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि इसका अधिकार जो है वो अपीली अधिकार है, यानी ये किसी भी चीज़ की तथ्यों की छानबीन करके, जानकारी करके, तथ्य जुटाकर न्यायालय में अपील करता है। तो चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है।
पांचवा है यहाँ पर, यह किसी भी अदालत की तरह चश्मदीद गवाहों को सम्मन भेजकर बुला सकता है, आदेश की तरह किसी सरकारी अधिकारी से पूछताछ कर सकता है, किसी भी सरकारी दस्तावेज की मांग कर सकता है, किसी भी जेल में जांच कर सकता है या घटनास्थल पर अपनी जांच टीम भेज सकता है। ये बिल्कुल सही बात है, यानी कि ये इस तरह की जो है यहाँ पर ये कार्य इसे जो है सौंपे गए हैं। देखिए, मानवाधिकार बनाने का काम क्या था? मानवाधिकार बनाने का काम यही था क्योंकि तमाम ऐसे समाज में मौजूद जो लोग हैं जिन्हें अपने वास्तव में मौलिक अधिकारों की जानकारी नहीं है और या फिर मौलिक अधिकारों के हनन के लिए सुप्रीम कोर्ट की शरण में नहीं जा सकते, न्यायालय की शरण में नहीं जा सकते हैं, तो उन सब पीड़ितों के लिए आपका मानवाधिकार काम करता है। और मानवाधिकार की वजह से ही आज जेलों में अत्याचार वगैरह जो है कहीं ना कहीं, या पुलिस थाने में जो पुलिस कस्टडी में आप देखते होंगे लोगों को हिरासत में लेके मार दिया जाता था, उन्हें टॉर्चर किया जाता था, तो मानवाधिकार वाले इस तरह जो है इन पर अंकुश लगाते हैं, प्रतिबंध लगाते हैं कि आप इस तरह के क्रियाकलाप पुलिस थाने वगैरह में नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर असत्य पूछा गया है, कौन कौन सा कथन असत्य है? पहला और तीसरा कथन असत्य है, तो आंसर है आपका ए, केवल एक और तीन कथन असत्य है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आज आपका, चौदहवां प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिज्ञा पत्र में अनेक ऐसे अधिकारों को मान्यता दी गई है जो भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों से सीधे नहीं जुड़े हैं। मानवाधिकार कार्यकर्ता इन्हें मानक अधिकार यानी स्टैंडर्ड राइट के रूप में देखते हैं। मानक मानवाधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, यहाँ पर दुनिया भर के जो कार्यकर्ता हैं वो आज मानक मानवाधिकारों के लिए भी अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। तो इन अधिकारों में कौन-कौन अधिकार आएंगे वो आपको यहाँ पर पूछा गया है। तो इसके बारे में पूछा है कौन सा कथन सत्य है। काम करने का अधिकार, कामगारों को सुरक्षित व स्वास्थ्यप्रद माहौल का अधिकार, सामाजिक सुरक्षा और बीमा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार और स्वास्थ्य का अधिकार। देखिए, जो मानक मानक मानव का मानवाधिकार हैं तो उनमें आपका सबसे पहले काम करने का अधिकार कि हर किसी को काम करने, अपनी आजीविका का उपार्जन करने का अवसर मिलना चाहिए, तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। कामगारों को सुरक्षित और स्वास्थ्यप्रद माहौल का अधिकार है, यानी कि कोई भी मजदूर वगैरह है या उनके परिवार वगैरह हैं, उनको सम्मानजनक जीवन स्तर लायक उचित मजदूरी का अधिकार यहाँ पर मिलना चाहिए। ऐसा ना हो कि उन्हें बहुत कम मजदूरी मिल रही हो, इसमें उनका पालन पोषण ही ना हो पाए, तो ये भी नहीं होना चाहिए। सामाजिक सुरक्षा और जीवन का बीमा का अधिकार है, यानी कि आपके पास कोई भी यहाँ पर रहने वाला देश में नागरिक है उसको सामाजिक सुरक्षा प्रदान करवाएं, हॉस्पिटल वगैरह हैं या बुनियादी संरचना है स्वास्थ्य से जुड़ी हुई वो आप उसे प्रदान करवाएं। शिक्षा का अधिकार, ये आपको पता ही होगा कि हमारे शिक्षा का अधिकार एक जो है फंडामेंटल राइट, बुनियादी अधिकार बनाया गया है। अच्छा, आपको कमेंट में ही बताना है किस अधिकार के तहत, कौन से संविधान संशोधन के तहत इसे जो है मूल अधिकार में शामिल किया गया है और वर्तमान में कौन से अनुच्छेद में से वर्णित किया गया है। आपसे दो प्रश्न मैंने पूछे हैं, दोनों प्रश्नों के आंसर आपको देने हैं कमेंट में। जिस व्यक्ति का आंसर मुझे अच्छा लगेगा उसको मैं पिन कर दूंगा, हाईलाइट कर दूंगा, वहां पर आपको प्रॉपर तरीके से आंसर देने हैं कि शिक्षा का अधिकार कौन से संविधान संशोधन के जरिए मौलिक अधिकार बनाया गया है और आपके कौन से अनुच्छेद में इसको वर्णित किया गया है। तो शिक्षा का अधिकार भी इसमें आता है, स्वास्थ्य का अधिकार भी यहाँ पर आता है कि भाई यानी कि अच्छा स्वास्थ्य है और स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच यहाँ पर जरूरी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो मानक मानवाधिकार हैं इनमें ये आपके पांचों अधिकार आते हैं, तो आंसर होगा डी, ये उपरोक्त सभी।
आपके सामने युग्म दिए हुए हैं और इन युग्मों पर विचार करना है, इन युग्मों को आपको मिलाना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक ए और बी दो साइड लिखी हुई है, यहाँ पर मैं डायरेक्ट युग्मों को सुमेलित करते जाऊंगा, ठीक है, क्योंकि टाइम ज़्यादा बेस्ट नहीं होगा। प्रतिज्ञा पत्र क्या होता है? देखिए प्रतिज्ञा पत्र कानूनी बाध्यता वाले ऐसे नियम व सिद्धांत हैं जिनके हस्ताक्षरकर्ता देश समूह संधि द्वारा बाध्य हों। यानी कहने का मतलब क्या है कि आपने किसी अंतर्राष्ट्रीय कानून पर, किसी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिज्ञा पत्र पर अगर हस्ताक्षर कर दिए हैं तो उसके विचारों को आपको फॉलो करना पड़ेगा, उसको मानना पड़ेगा और अपने देश में भी उसे इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। आ, सम्मन क्या होता है? सम्मन की बात करते हैं। सम्मन जो है किसी व्यक्ति को न्यायालय के समक्ष पेश होने का आदेश है। ये पहले का तीसरा हो गया, ये का दूसरा हो गया। रिट क्या है? यानी कि रिट जो है उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सरकार को जारी किया गया एक औपचारिक लिखित आदेश है, इसको रिट के नाम से जानते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संस्था है जो कि मानवाधिकारों के लिए काम करने वाले इंटरनेशनल कार्यकर्ताओं का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यानी दुनिया भर में मानवाधिकारों की रक्षा के लिए एमनेस्टी इंटरनेशनल यहाँ पर बाध्य है, बनाया गया है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा तीन, दो, एक और चार। तो आंसर है आपका डी, तीन, दो, एक और चार। प्रश्न नंबर सोलहवां है आज आपका। देखिए यहाँ पर आ, आपके चैप्टर की शुरुआत में एक स्थान का जिक्र किया गया है, गुआंतानामो बे जेल का। तो उस गुआंतानामो बे जेल के बारे में मैंने प्रश्न बना दिया है यहाँ पर। तो यहाँ पर बताया गया है अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन एमनेस्टी इंटरनेशनल ने गुआंतानामो बे के कैदियों की स्थिति के बारे में सूचना इकट्ठी की है और बताया है कि उनके साथ जाति की जा रही है। गुआंतानामो बे जेल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है। पहला है, यह जेल मध्य अमेरिकी देश क्यूबा के एक टापू पर स्थित है। सेकंड, इस टापू पर कनाडा की नौसेना का कब्जा है। थर्ड है, इस जेल में बंद गिरफ्तार लोगों के देश की सरकार को उनकी गिरफ्तारी और जेल में डालने की सूचना भी नहीं दी गई है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए जो गुआंतानामो बे जेल है ये अमेरिकी, मध्य अमेरिकी एक देश है क्यूबा, तो इसके एक टापू पर यह स्थित है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो जेल है इसमें यूएसए की नौसेना का कब्जा है, यानी जो टापू है, जिस टापू पर जेल बनी है वो यूएसए की नौसेना है, नेवी है, उसके अधीन है। यानी कह सकते हैं पूरी जेल जो है वो यूएसए के अधीन है। अब जेल में कैदी कौन है? आपको पता होगा जो नाइन इलेवन का हमला हुआ था उसके बाद यूएसए ने विभिन्न देशों में जा जाकर, यानी ये बात तो आपको पता होगा कि अमेरिका वाले किसी से वीजा नहीं लेते हैं, अमेरिका वाले किसी, किसी भी देश की सरकार से परमिशन नहीं लेते हैं, जहां भी उन्हें एंट्री मारनी होती है वो एंट्री मार जाते हैं। तो यही हुआ, नाइन इलेवन के हमले के बाद इन्होंने खाड़ी देशों से तमाम लोगों को उठाया, ऐसे करके लगभग छह सौ लोगों को इन्होंने जो है कैप्चर कर दिया है बिना सरकार को बताए, यानी पहुंच गए हैं हेलीकॉप्टर या ड्रोन को लेकर और अचानक से किसी व्यक्ति को उसके घर से उठा लिया है सस्पेक्ट होने के आधार पर ही, और ऐसे करके गुआंतानामो की बे में, बे की जेल में डाल दिया है। ना उन्हें कोई वकील प्रोवाइड करवाया गया है, ना यही पुष्ट कर पा रहे हैं कि यही आतंकवादी हैं या नहीं है। तो ऐसे करके यहाँ पर देखेंगे उनके साथ अमानवीय तरह अमानवीय यातनाएं दी जा रही हैं उनको।
तो यहाँ पर वही है, बताया गया है कि इस जेल में बंद गिरफ्तार लोगों के देश की सरकार को उनकी गिरफ्तारी और जेल में डालने की सूचना भी नहीं दी गई। यानी ये बिल्कुल सही बात है कि यहाँ पर जो इस जेल में कैदी डाले गए हैं, कैदी जो पकड़ पकड़ कर ये लाए हैं, इनकी ने सूचना भी नहीं दी गई है। तो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर एमनेस्टी इंटरनेशनल ने आंकड़े इकट्ठे किए हैं। इन्होंने जो गुआंतानामो बेल है, बे जेल है, इसके बारे में बताया है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा अमानवीय हरकतें की जा रही हैं, जाति की जा रही है लोगों के साथ। फिर भी अमेरिका जो है यहाँ पर अपनी मनमर्जी से पीछे नहीं हट रहा है, तो ये बताया गया है। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, तो केवल सेकंड वाला कथन असत्य है, तो आंसर है सी, केवल सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आज आपका, कोसोवो में हुए जातीय नरसंहार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है। देखिए कोसोवो में उन्नीस सौ निन्यानवे में नरसंहार हुआ है और जातिगत नरसंहार हुआ है, तो उसके बारे में यहाँ पर पूछा गया है। तो ये नरसंहार क्यों हुआ है वो भी आप यहाँ पर देखेंगे। आ, पहला है, कोसोवो पुराने युगोस्लाविया का एक प्रांत था जो अब टूटकर अलग हो गया है। सेकंड, इस प्रदेश में अल्बानियाई लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, पर पूरे देश में अगर संख्या के लिहाज से देखें तो सर्व लोग बहुसंख्यक थे। थर्ड है, उग्र सर्व राष्ट्रवाद के भक्तों का नेतृत्व मिलोशेविक ने किया। देखिए यहाँ पर कोसोवो जो था वो पुराने युगोस्लाविया का प्रांत था और ये खास करके यहाँ पे अल्बानियाई लोग रहते थे। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर इस प्रांत में यानी कोसोवो वाले प्रांत में केवल अल्बानियाई लोग रहते थे और पूरे देश की अगर स्थिति देखें तो पूरे देश में जो सर्व लोग थे यानी सर्व कम्युनिटी के लोग थे वो बहुसंख्यक थे। तो यह सेकंड वाला कथन भी सही हो जाएगा। तो आप जैसा कि आप जानते हैं कि बहुसंख्यक समुदाय अल्पसंख्यकों से बार बार कहता है कि देश छोड़ दो हमारा, देश से निकल जाओ, ये देश केवल हमारे लिए ही है, हमारे हमारे समुदाय के लिए ही है। तो वही यहाँ पर हुआ। यहाँ पर एक नेता और आ गए हैं जो कि सर्व लोगों के नेता हैं, मिलोशेविक। तो इन्होंने इनकी और अगुवाई की है लोगों की। तो ऐसे करके यहाँ पर एक भयंकर जातीय नरसंहार देखने को मिलेगा। और उन्नीस सौ निन्यानवे में यहाँ पर इतनी ज़बरदस्त मारकाट हुई है कि यहाँ पर लाखों की संख्या में यहाँ पर अल्बेनियाई जो लोग हैं ये मारे गए हैं। तो यहाँ पर थर्ड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर तीनों ही कथन आपके सही हैं, तो आंसर होगा डी, यानी इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं है, यानी गलत नहीं है, ये बताया गया है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अब हम यहाँ पर एंड में, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, तो NCERT Polity के अध्याय के एंड में जो अभ्यास प्रश्नावली दी हुई है उसके आंसरों को बताते हैं, उसके उत्तरों का जिक्र करते हैं, ताकि आप लोगों को भी पता चल सके कि किताब में हमने क्या-क्या सीखा है, क्या-क्या पढ़ा है। इसी क्रम में आपका यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया है कि इनमें से कौन सा मौलिक अधिकारों के उपयोग का उदाहरण नहीं है। बिहार के मजदूरों का पंजाब के खेतों में काम करने कर, कर, करने जाना, आपको पता है ये हमारी स्वतंत्रता के अधिकार में आता है। तो हमारे यहाँ का कोई भी मजदूर देश के किसी भी कोने में जा सकता है, वृत्तिक कार्य कर सकता है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है।
ईसाई मिशनों द्वारा मिशनरी स्कूलों की श्रृंखला चलाना, यानी ये बात हमारे यहाँ अल्पसंख्यक वर्गों को हम उन्हें शैक्षणिक और अपनी संस्कृति को संरक्षित करने के अधिकार दिए गए हैं मौलिक अधिकारों में, तो ये काम किए जा सकते हैं इनके द्वारा, ये सही है, मौलिक अधिकारों में आता है। सरकारी नौकरी में औरत और मर्द को समान वेतन मिलना, जैसा कि हमने अपने पहले लिखा है, अवसरों की समानता में पहले दिया हुआ है कि हम फर्क नहीं करेंगे किसी से जाति धर्म लिंग के आधार पर, तो यहाँ पर जहाँ पर फर्क ना करने की जहाँ पर पहले बताया गया है, तो ये भी हमारे मौलिक अधिकारों में आता है। बच्चों द्वारा माँ बाप की संपत्ति विरासत में पाना, ये मौलिक अधिकारों में नहीं है, ये मौलिक अधिकारों में बिल्कुल नहीं आता है। ये माँ बाप की सहमति पर डिपेंड करता है, माँ बाप अगर चाहेंगे तो बच्चों को देंगे, नहीं चाहेंगे तो नहीं देंगे। तो यहाँ पर तीन आ रहे हैं आपके, डी वाला नहीं आ रहा है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है यहाँ पर, इनमें से कौन सी स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को नहीं है, यानी कि यहाँ पर कौन सी स्वतंत्रता जो है वो भारतीय नागरिकों को नहीं है आपके संविधान में। सरकार की आलोचना की स्वतंत्रता ये आपको है, सरकार की आलोचना आप कर सकते हैं। सशस्त्र विद्रोह में भाग लेने की स्वतंत्रता ये आपको बिल्कुल नहीं है, आप कोई सशस्त्र विद्रोह नहीं कर सकते हैं, यानी हथियारों के दम पे सरकार के खिलाफ विद्रोह नहीं भड़का सकते हैं, ये बिल्कुल नहीं है। सरकार बदलने के लिए आंदोलन शुरू करने की स्वतंत्रता, देखिए ये भी आपको नहीं है, आप सरकार की आलोचना कर सकते हैं, एक प्रॉपर तरीका है जिसके जरिए आप जो है चुनाव में भाग लेकर सरकार को हटा सकते हैं, लेकिन आप आंदोलन खड़ा नहीं कर सकते हैं, यानी कि आप कहें लोकतंत्र को हिंसा पहुंचाने वाला, मारकाट करने वाला आंदोलन खड़ा किया जाए, ऐसा आप काम बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। संविधान के केंद्रीय मूल्यों का विरोध करने की स्वतंत्रता, यानी संविधान जिन केंद्रीय मूल्यों पर बना है, जिन बुनियादी मूल्यों पर संविधान की आधारशिला रखी है, आप उन्हीं की आलोचना करें, संविधान को ही गलत ठहराएं, ये काम भी आप बिल्कुल नहीं कर सकते। जैसे मौलिक अधिकारों को गलत बताएं आप, और भी जो अधिकार दिए गए हैं संविधान उन्हें आप गलत बताएंगे, ये तो देने ही नहीं थे, इस तरह के अधिकार नहीं होते, इससे बेटर ये होता, आप ये भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये काम बिल्कुल नहीं कर सकते। थर्ड प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान इनमें से कौन सा अधिकार देता है? आ, काम का अधिकार, पर्याप्त जीविका का अधिकार, अपनी संस्कृति की रक्षा का अधिकार और निजता का, निजता का अधिकार। देखिए भारतीय संविधान में अगर आप देखें तो आपके संविधान में आपको राइट टू प्राइवेसी भी है, अपनी निजता, यानी कि आपको राइट टू प्राइवेसी का अधिकार भी दिया गया और आपके मौलिक अधिकारों से जुड़ा हुआ है, अनुच्छेद इक्कीस में वर्णित है निजता का अधिकार, यानी कि आपकी जो भी मेल वगैरह है, आपकी चिट्ठी वगैरह है, जो कोई भी डॉक्यूमेंट है, आप कोई भी व्यक्ति उसे इलीगल तरीके से नहीं पढ़ सकता है, आपको निजता का अधिकार दिया गया है। अपनी संस्कृति की रक्षा का अधिकार है, यानी आपको ये भी अधिकार दिया गया आप अपनी संस्कृति की रक्षा कर सकते हैं। आपको काम का अधिकार भी है, यानी आपको काम मिले इसके लिए नीति निर्देशक तत्वों में ये बात कही गई है राज्यों से कि राज्य जो है इस तरह के प्रबंध करेगा ताकि वहाँ पर रहने वाले, राज्य में रहने वाले नागरिकों को काम का अधिकार मिले। पर्याप्त जीविका का अधिकार है, यानी कि किसी व्यक्ति से, जैसा कि हमने शोषण के विरुद्ध अधिकार में पढ़ा था कि आप जो है मनमाने तरीके से आप काम नहीं करवा सकते हैं, आपको पर्याप्त आजीविका देनी पड़ेगी, जो भी सरकार तय करेगी दर वो आजीविका आपको देनी पड़ेगी। तो ध्यान देने वाली बात यह है, ये भारतीय संविधान ठीक है, भारतीय संविधान में ये सारे अधिकार दिए हैं, हालांकि मौलिक अधिकारों में केवल यही अधिकार दिए हैं। ध्यान देने वाली बात यह है, ठीक है, ये फोकस करना है थोड़ा सा इस पर कि भारतीय संविधान में तो ये सारे अधिकार हैं, भारतीय संविधान को अगर वास्ट रूप में पढ़ेंगे तो सारे अधिकार हैं, और आप केवल और केवल अगर मौलिक अधिकारों में देखेंगे तो मौलिक अधिकारों में आपके केवल ये वाले अधिकार आएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है आज आपका, उस मौलिक अधिकार का नाम बताएं जिसके तहत निम्नलिखित स्वतंत्रता आती है। आ, यहाँ पर बताया गया कौन कौन से <clears throat> कि अपने धर्म का प्रचार करने की स्वतंत्रता, ये आपके धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। जीवन का अधिकार यानी कि आपके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है, उसके तहत आएगा। छुआछूत की समाप्ति जो है आपकी क्या है, समानता के अधिकार के तहत आएगी। बेगार पर प्रतिबंध मैंने बताया था, शोषण के विरुद्ध अधिकार में बेगार पर प्रतिबंध आएगा। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, लोकतंत्र और अधिकारों के बीच संबंधों के बारे में इनमें से कौन सा बयान ज़्यादा उचित है, अपनी पसंद के पक्ष में कारण बताएं। यहाँ पूछा गया है, आ, हर लोकतांत्रिक देश अपने नागरिकों को अधिकार देता है, अपने नागरिकों को अधिकार देने वाला देश हर देश लोकतांत्रिक है। अधिकार देना अच्छा है पर यह लोकतंत्र के लिए जरूरी नहीं है। देखिए ये बयान तो बिल्कुल नहीं हो सकता है, अधिकार देना अच्छा है पर लोकतंत्र के लिए जरूरी नहीं है। जैसा कि हमने पहले ही बताया है, लोकतंत्र क्या है, सभी नागरिकों को लेकर चलता है, क्योंकि लोकतंत्र का निर्माण ही सभी नागरिकों के द्वारा होता है। तो ये सी वाला कथन तो गलत हो जाएगा। अपने नागरिकों को अधिकार देने वाला हर देश देश लोकतांत्रिक है, ये भी जरूरी नहीं है। यानी कि कई सारे देश ऐसे भी हैं जहाँ पर नागरिकों को कुछ अधिकार तो दे दिए हैं, लेकिन जो बुनियादी अधिकार हैं, केंद्रीय अधिकार बोले जाते हैं, वो अधिकार नहीं दिए गए हैं, तो ये भी जरूरी नहीं है। यहाँ पर पहला वाला कथन सही है कि हर लोकतांत्रिक देश अपने नागरिकों को अधिकार देता है, यानी कि अपने नागरिकों को अधिकार देने वाला प्रत्येक देश चाहे लोकतांत्रिक ना हो, किंतु लोकतंत्र के लिए आवश्यक यह है कि वह अपने नागरिकों को अधिकार प्रदान जरूर करेगा, बुनियादी अधिकार प्रदान जरूर करेगा। तो यहाँ पहला वाला कथन ज़्यादा सटीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आज आपका, स्वतंत्रता के अधिकार पर यह पाबंदियां क्या उचित हैं, अपने जवाब के पक्ष में कारण बताएं। पहला है यहाँ पर, भारतीय नागरिकों को सुरक्षा कारणों से कुछ सीमावर्ती इलाकों में जाने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है, तो यहाँ पर यह उचित है। यानी आपने देखा होगा सीमावर्ती इलाकों में जो हिंसा वाला माहौल है उससे अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए इस तरह की गतिविधियां करना बिल्कुल सही है। सेकंड है, स्थानीय लोगों के हितों की रक्षा के लिए कुछ इलाकों में बाहरी लोगों को संपत्ति खरीदने की अनुमति नहीं है, खास करके जो कुछ पूर्वोत्तर राज्यों के बारे में प्रावधान है। पूर्वोत्तर राज्यों, क्योंकि पूर्वोत्तर राज्य जो है संस्कृति के लिहाज से जो है काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं उन्नत हैं, उनकी संस्कृति बची रहे, उनकी सभ्यता बची रहे, वहाँ पर अतिक्रमण ना हो, तो इस तरह के प्रावधान वहाँ पर रखे गए हैं ताकि वहाँ पर स्थानीय लोगों की संस्कृति वहाँ पर बची रहे। ठीक है, तो ये भी गलत नहीं है। यहाँ पर खास करके जनजातीय इलाकों से संबंधित या फिर कोई किसी विशिष्ट संस्कृति इलाके से संबंधित ये अधिकार सही है।
शासक दल को अगले चुनाव में नुकसान पहुंचा सकने वाली किताब पर सरकार प्रतिबंध लगाती है, ये गलत है। देखिए ये तो कहीं ना कहीं ये पाबंदी उचित नहीं है, ये पाबंदी अनुचित है। यानी इसमें किसी शासक दल केवल केवल अपने फायदे को देख रहा है, ठीक है। यानी मान लीजिए कोई एक बीजेपी कांग्रेस जो भी पार्टी हो और मान लीजिए किसी एक पार्टी को लेकर कोई किताब लिखी गई हो और वो किताब उनकी वोट बैंक खराब कर देगी, इस हिसाब से वो पार्टी उस पर प्रतिबंध लगा दे, ये उचित नहीं है। यानी लोगों के सामने सत्य आना चाहिए। यानी लोकतंत्र में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, तो कहीं ना कहीं वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का ये हनन कर रही है। हालांकि ऊपर जो पाबंदियां हैं वो पाबंदियां नहीं हैं, वो पाबंदियां बिल्कुल सही हैं। यानी ये ज़रूरत पड़ने पर, ऐसा नहीं है हमेशा, ज़रूरत पड़ने पर ये उचित है, ये और भी कथन उचित है। तो ऐसा ऐसे करके हमारा यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। I hope आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए आप लोगों का यहाँ पर अंतिम अध्याय जो था क्लास नाइन्थ का वो भी पूरा हो गया है। अब बहुत जल्दी आपको क्लास टेंथ के पॉलिटी के एमसीक्यू मिलने लगेंगे, तो आप लोग बने रहिए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुँचाइए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।